आज हम बनाएँगे करेले की सब्जी, वो भी बिल्कुल नए तरीके से। और इस तरीके से बनाई हुई सब्जी में बिल्कुल भी कड़वापन नहीं रहता। बड़े हो छोटे हो कोई भी हो, सब कटोरी भर भर के खा जाएँगे ऐसे तरीके से बनाई हुई करेले की सब्जी को। तो नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है meri Apni Rasoi चैनल पर। आज हम बनाएँगे करेले की सब्जी और ये आपको बहुत पसंद आएगी। मुझे पता है कि आपको इतना पसंद आएगी कि आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना जा ही नहीं सकते। तो यहाँ पे देखिए, हम बनाएँगे आज करेले की सब्जी। उसके लिए हमने लिए हैं 500 ग्राम यहाँ पे ताज़ा करेले। ये करेले देख सकते हो एकदम साफ सुथरे हैं, मतलब कि कहीं से कटे फटे या फिर दाग वाले नहीं हैं। हमने क्या करना है, इन करेलों को पानी में थोड़ा सा हम मसड़ेंगे, धो लेंगे इनको, मतलब कि साफ कर लेंगे। और इनको भिगोने का यहाँ पे एक रीज़न है, हम इनको भिगोना, हमने करेलों को भिगोना है, इसका भी एक कारण है, मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। साथ के साथ में क्या है, जो धूल मिट्टी लगी हुई है वो भी निकल जाएगी। वैसे हमने इनको बाद में भी साफ करना है, पहले तो ऐसे ही थोड़े से पानी में भी आप कर सकते हो, क्योंकि जो मेन रीज़न है वो भिगोने का है यहाँ पे। तो हमने इनको भिगो लिया है पानी में। अब क्या करना है, यहाँ पे हमने लेनी है एक कटोरी में एक डेढ़ चम्मच नमक। हम नमक को क्या करेंगे, चुकटी में उठाएँगे और पूरे करेले के ऊपर ऐसे चिपका देंगे, मतलब कि लगा देंगे, अच्छे से चिपक जाएगा ये। जो हमने करेले को भिगोया था ना, वो इसलिए भिगोया था कि नमक अच्छे से इसके ऊपर लग जाए। तो देखिए थोड़ा सा नमक उठाएँगे और करेले के ऊपर ऐसे लगा के रख देंगे। हमने इन करेलों को ना तो कोई धूप में सुखाना है, ना वो घंटों क्या करते थे पहले कि नमक लगा के रखते थे, तब उनका कड़वापन निकालते थे और उसमें कई कई घंटों के लिए नमक लगा के रखते थे। तो आज हम बिल्कुल नया तरीका अपनाएँगे, नमक तो लगाएँगे लेकिन हम साथ के साथ में बना भी बनाएँगे भी इसको। हम, हम इसको धूप में भी नहीं रखेंगे और ना ही इसको घंटों के लिए नमक लगा के रखेंगे। गैस चलाई, गैस पे स्टैंड रखना है, आपके पास होगा ना है तो क्या करें, तवे पे आप ऐसे स्लो गैस पे तवे के ऊपर भी इनको रख सकते हैं। हर एक करेले को हम ऐसे रखेंगे, आप दो बार भी करके रख सकते हो। जो नीचे वाले हैं वो जल्दी हो जाएँगे, ऊपर वाले थोड़े लेट होएँगे, तो इनको फिर मैं नीचे के हटा के ऊपर वाले सेक लूँगी। तो यहाँ पे क्या कारण है कि इस तरीके से करने का कि पहले क्या करते थे, करेले को काट के नमक लगा के धूप में रखते थे, सुबह रखते थे तब जाके वो शाम को बनाते थे, ताकि जो धूप है उसकी गर्मी है, उस गर्मी के कारण सारा कड़वापन करेले का निकल जाए, उड़ जाए, ख़त्म हो जाए, जो भी होता है। धूप में इसीलिए रखते थे कि जो सूरज की जो गर्मी है उससे कड़वापन निकल जाएगा करेलों का। लेकिन जो क्या है कि गर्मी से ही अगर करेले का कड़वापन निकलता है तो हम ये काम गैस पे भी कर सकते हैं। हमने यही अपनाया है कि घंटों हमने बिल्कुल भी गैस मतलब कि धूप में नहीं सुखाया और ना ही नमक लगा के रखा। हम गैस पे रखेंगे तो ये क्या होगा कि अच्छे से गर्म हो गई। दो तीन मिनट के लिए हम दो बार करके सेक लेंगे, दो दो तीन तीन मिनट के लिए। सारा काम ये आप पाँच मिनट में कर सकते हो। अच्छे से देखिए ये गर्म हो चुके हैं, अच्छे से गर्म हुए हैं, थोड़ा बहुत सिक भी गए हैं ये, मैं दिखाती हूँ, ये देखिए। तो हमने जो नमक लगाया था वैसे भी लगाते थे और जो धूप में सुखाते थे वो हटा के हमने गैस पे ये काम करके दिखाया है। तो अब देखिए ना इनका आगे कमाल कि मैंने फिर क्या किया, आगे पीछे से काट के करेला इनको छिल्लर से अच्छे से छील लेना है। ज़्यादा मोटा मोटा नहीं निकाले, बस आराम से एक बार ऐसे जो छिल्लर में आ जाता बस वही निकालना है। ये देखिए ऐसे सारे करेले छील के रखने हैं। तो ये देखिए ऐसे ही करेले छीलने हैं, ये तो सभी को आते हैं ऐसे। और जो आज हमने ये जो नया तरीका अपनाया है ना, इस करेले से, इस तरीके से बनाया हुआ करेला हमारे घर में आज पहली बार खाया वैसे तो, लेकिन सबने इतनी तारीफ की, मतलब ऐसे ही खा गए। मतलब कटोरी में जैसे दाल छोले की सब्जी चाखते हैं ना कि कैसी बनी, वैसे ये कटोरी में डाल डाल खा गई। तो मुझे तो बड़ी हैरानी हुई कि जो मेरा तरीका था वो सफल हुआ। तो यहाँ पे देखिए मैंने इनको क्या किया, बीज से कट किया। ये कच्चे बीज है, आप इनको रख सकते हो तो रख भी सकते हो। ऐसे मैं इन बीजों को निकाल देती हूँ। निकालने के बाद देखिए छिल्लर से निकाला हुआ करेले का जो छिलका था वो इधर है और जो मैंने करेले को काट लिया वो इधर है। अब मैं आपको जादू दिखाती हूँ। ये मैंने हर वीडियो में बताया है आपको कि जो कड़वापन होता है करेले का वो सबसे ज़्यादा करेले के छिलके में होता है। तो अब मैं क्या करूँगी, छलनी में डाल के करेले का छिलका इसको ज़ोर ज़ोर से ऐसे दबाऊंगी और मुट्ठी से बंद करके, ताकि देखिए मसलने से भी है ना इसका कितना कड़वापन निकल रहा है। आप एक चम्मच भी इस कड़वेपन की नहीं खा सकते, मतलब कि पी नहीं सकते। और ये सारा कड़वापन आप करेले की सब्जी में ऐसे ही बना लेते थे। तो यहाँ पे मैंने तो अपने जो करेले हैं उनका सारा कड़वापन निकाल दिया है, देख सकते हो छलनी से, ये देखिए। और इन दोनों को ना क्या करना, पानी से अच्छे से कई कई बार साफ करना। ये देख सकते हो जो करेले के अंदर कड़वापन था वो मैंने यहाँ पे निकाल के दिखा दिया है। मेन रीजन जो कड़वापन रहता है करेले का वो इसी से रहता है, तो वो तो मैंने निकाल दिया। और इसको मैंने पानी से दो तीन बार अच्छे से साफ कर लिया, इसको भी कर लिया जो छिल्लर से छिला हुआ है ये छिलका, दोनों को ना अच्छे से दो तीन बार पानी से धो लिया मैंने।
और धोने के बाद मैंने क्या किया, कढ़ाई में डाल दिया तेल। तेल को अच्छा सा पहले गर्म होने देंगे। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम लिए हैं प्याज। तो प्याज को हम इसी तेल के अंदर फ्राई करेंगे और जो छलनी में रख दिया था ना करेला, ताकि जो थोड़ा बहुत पानी हो इसके अंदर वो भी बाहर ही निकल जाए। तो अब ये करेला भी इसके साथ में डाल देना है। दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। मतलब कि कोई तो क्या करते हैं कि तेल में इसको फ्राई करते हैं, वो भी अच्छा तरीका है, लेकिन मैं इसको क्या करूँगी, बस थोड़ा सा सॉफ्ट करूँगी। और हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैंने बारह हरी मिर्च डाली है क्योंकि ये थोड़े सा अच्छा सा लगता है, चटपटा सा सब्जी भी अच्छी लगती है, ये मिर्चों वाली सब्जी अच्छी लगती है करेले की। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने छिलका निकाल लिया था, ये अच्छे से पानी से भी धो लिया था मैंने इनको, और ये भी डाल दिया है। अब जो करेले की सब्जी है, ये कढ़ाई में जो करेला है, इसमें ना यकीन मान्य दोस्तों, इसमें बिल्कुल भी कड़वापन नहीं है, बिल्कुल भी कड़वापन नहीं है। मैंने आपको दिखा दिया है, जो कटोरी में जितना कड़वापन था करेलों का मैंने निकाल दिया। कुछ मैंने पानी से धो धो के कई बार वो भी निकाल दिया था। अब इसको थोड़ा सा ये देखिए पाँच मिनट के लिए थोड़ा फ्राई कर लेंगे, मतलब कि भून लेंगे, और भूनने के बाद हम इन्हें निकाल लेंगे। आप इससे ज़्यादा भी भून सकते हो, इसको थोड़ा सा और डार्क कर सकते हो, मतलब कि और थोड़ा सा ज़्यादा भून सकते हो इसको। मैंने देखिए बस इतना ही इसको भून के रखा है। अब लेंगे हम एक कच्चा आम, इसको छील के इसके छोटे छोटे से टुकड़े करने हैं। मैंने देखिए ये कच्चा आम भी काट लिया है। कढ़ाई में तेल गरम किया है, जीरा डाल दिया है, और जीरा डालने के बाद जो हमने भून के रखा था करेला और प्याज, वो इसी के अंदर डाल देना है। अच्छे से सारे जीरे के साथ इसको मिलाएंगे। कच्चा आम था वो अभी इसी के साथ डाल देना है। अच्छे से इन चीज़ों को मिक्स करना है। अब इसमें कुछ और झंझट बिल्कुल भी नहीं करना, जो कड़वापन था वो निकाल दिया था। बस अब मैंने अब इसको अच्छे से मतलब कि पकाना है। हल्दी डाल दी आधी चम्मच, थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल दी, कलर भी अच्छा आ जाए करेलों में, और स्वाद अनुसार नमक डाल ली। नमक जो था वो ये ना सोचे कि पहले था अब थोड़ा कम डाले, वो तो मैंने बिल्कुल ही निकाल दिया नमक तो। अब इसको अपने मतलब कि दूसरी बार जब नमक डालते हैं तो क्या करें, ठीक ही डालें। ये ना सोचे कि पहले नमक डाला था अब इनमें नमक रह चुका होगा, बिल्कुल भी नहीं रहता ऐसे। तो ये देखिए मैंने तो इनको क्या किया, अच्छे से मिक्स किया है। पकाएंगे दो तीन बार, बार बार मैं आपको दिखाती रहूँगी। देखिए थोड़े से हो गई है पाँच मिनट के बाद, ये देख सकते हो करेला हमारा पकना शुरू हो गया। और कलर देखिए और टेस्ट तो ना आप बस यकीन ही कर सकते हो कि बिल्कुल भी कड़वापन नहीं था हमारा करेला। बच्चे हैं ना जैसे दाल छोले की सब्जी को खाते हैं ना, ऐसे कटोरी में चाक के पहले खा लेते, रोटी से पहले भी खाते हैं। वैसे आज घर में ये ट्राई किया, एक नया तरीका था, मैंने ट्राई किया और बच्चों ने भी किया, तो बिल्कुल आप ऐसे भी मतलब खा सकते हो, करेले में बिल्कुल भी कड़वापन नहीं था। तो ये तो हमारे करेले की सब्जी बनके तैयार हो गई है। इसको अब निकाल के आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों हमारे करेले की सब्जी। दोस्तों अगर आप यहाँ तक आ चुके हो तो पक्का आपको ये वीडियो पसंद आ चुकी है, पसंद आ गई है तो बस और क्या कर, लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और एक बार ट्राई।